Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 के स्पेशल एग्जाम के लिए भारतीय संविधान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस अपन कवर करेंगे। इस वीडियो में टॉप 200 वन लाइनर क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिससे आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। वन लाइनर के फॉर्मेट में अपन यहाँ पर कवर करेंगे। गाइज, अगर आपने अभी तक का, जब से एग्जाम स्टार्ट हुई है 14 तारीख से लेकर अभी तक का एनालिसिस देखा है, तो एक बात जरूर आपने नोटिस की होगी कि संविधान से आर्टिकल और अनुच्छेद जो जिस इससे जितने भी यानी कि भारतीय संविधान के स्रोत हो गए, कौन सा कहाँ से लिया गया है, और इसके अलावा यानी कुल मिलाकर भारतीय संविधान से ही क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। अब इनकी जो संख्या है ये कितनी है, करीबन आप मान लीजिएगा अगर 50 नंबर के क्वेश्चंस आपके जीके के पूछे जा रहे हैं एक पेपर में, तो इसमें से 8 से 10 नंबर के जो क्वेश्चंस है ये भारतीय संविधान से ही निकल कर आ रहे हैं। क्लियर है? इतना वेटेज है, किसी में 5-6 भी आ रहे हैं, किसी में और ज़्यादा भी आ रहे हैं, यानी कि एवरेज हम आपको ये बता रहे हैं बेसिकली। क्लियर है? और हमने एक वीडियो भी डाल दिया है 400 क्वेश्चंस का, आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। 14 तारीख से लेकर 17 तारीख तक जितनी भी 12 शिफ्टें आपकी हुई है, इन सभी में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए तो टॉप 400 क्वेश्चंस हमने डाले हैं, उसमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं, हमने विद प्रूफ आपको बताए। तो आप सभी उस वीडियो को भी जाकर देखिएगा, टेलीग्राम पर आप जुड़ जाएगा, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं भारतीय संविधान को, और स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरे बने रहेगा, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से आपके कवर हो जाएंगे। तो आइए हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं? अस्थायी लोकसभा जो अध्यक्ष होता है इसको प्रोटेम स्पीकर बोला जाता है, प्रोटेम स्पीकर ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10वीं अनुसूची अर्थात दल बदल के आधार पर लोकसभा के सदस्यों की निर्योग्यता के से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? तो निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का जो निर्णय करता है लोकसभा अध्यक्ष करता है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की निर्योग्यता के संबंधित में प्रश्नों का जो निर्णय करते हैं राष्ट्रपति करते हैं। 10वीं अनुसूची अर्थात दल बदल के आधार पर लोकसभा के सदस्यों की निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, बजट किसके द्वारा पारित किया जाता है? तो बजट जो पारित किया जाता है लोकसभा के द्वारा पारित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव जो लाया जाता है ये लोकसभा में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय बिल कहाँ पास किया जा सकता है? तो वित्तीय बिल जो पास किया जा सकता है ये लोकसभा में पास किया जा सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल के क्वेश्चन है गाइस, यहीं से आपके क्वेश्चंस निकलकर सीधे सीधे आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में वर्ष में कम से कम कितने सत्र जरूरी होते हैं? तो वर्ष में 2 बार सत्र जरूरी होते हैं कम से कम। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो ये हुए थे 1952 में लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव ये हुए थे 1952 में। अगला क्वेश्चन है, भूतपूर्व संसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था कब लागू की गई? तो ये लागू की 1976 1976 में।
अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम जो आयु सीमा है ये 25 वर्ष है। आप कमेंट करके बताइएगा कि राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। I think आप सभी को पता होगा। अगला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा मत देने की न्यूनतम आयु 18 वर्ष की गई थी। गाइस ये जो 18 वर्ष की गई थी ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत मत देने की न्यूनतम जो आयु है ये 18 वर्ष की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद का निम्न सदन किसे कहा जाता है? तो ये लोकसभा को बोला जाता है, लोअर हाउस ये होता है, अपर हाउस राज्यसभा को बोला जाता है, उच्च सदन निम्न सदन लोकसभा होता है। मौलिक अधिकार व राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में क्या समानता है? तो ये एक होते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नीति निर्देशक तत्वों का क्रियान्वयन किस पर निर्भर करता है? तो सरकार के पास उपलब्ध संसाधनों पर निर्भर करता है नीति निर्देशक तत्वों का क्रियान्वयन। निर्देशक तत्व संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश कौन देता है? तो ये नीति देता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था करने की प्रेरणा देता है? तो ये नीति निर्देशक तत्व ही देता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी, यह कथन किसका है? तो ये केटी शाह का ये कथन है। कथन बेसिकली आपसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, विदेशी नागरिकों को भारत की नागरिकता प्रदान करने की आवश्यक शर्त क्या है? दस वर्ष तक भारत में निवास, ये इसकी आवश्यकता है, रिक्वायरमेंट होती है विदेशी नागरिकों को भारत की नागरिकता प्रदान करने की। तो दस वर्ष तक भारत में निवासरत हो तभी उसको भारत की नागरिकता दी जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, दादरा और नगर हवेली भारत में शामिल करने से पूर्व किसके उपनिवेश थे? तो ये थे पुर्तगाल के, पुर्तगाल के थे, इनको भारत में शामिल करने से पहले। भाषा के आधार पर पहला कौन सा राज्य गठित किया गया था? आंध्र प्रदेश, आप सभी को पता ही है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, यानी रिपीट हो चुका है। संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। संविधान का रक्षक किसे बनाया गया है? तो उच्च न्यायालय को या सुप्रीम कोर्ट को संविधान का रक्षक बनाया गया है। उपराष्ट्रपति को किसका समान जो है किसके समान वेतन मिलता है? तो लोकसभा अध्यक्ष के समान वेतन मिलता है उपराष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति पद हेतु कम से कम कितनी आयु आवश्यक है? तो उपराष्ट्रपति बनने के लिए कम से कम 35 वर्ष की आयु आवश्यक होनी चाहिए। उपराष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है ये कितना होता है? तो पांच वर्ष का होता है उपराष्ट्रपति का कार्यकाल। उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद को कौन देखता है? तो सर्वोच्च न्यायालय देखता है उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवाद को। उपराष्ट्रपति के चुनाव में उम्मीदवार के नामांकन के लिए निर्वाचन मंडल में कम से कम कितने अनुमोदन आवश्यक है? कम से कम 20 अनुमोदन आवश्यक है। भारत में लगातार दो बार उपराष्ट्रपति कौन रहा था? सही जवाब रहेगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ये भारत में लगातार दो बार उपराष्ट्रपति रहे थे। अगला क्वेश्चन है, किस सदन में उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का प्रस्ताव रखा जाता है? तो राज्यसभा में रखा जाता है।
कार्यकाल समाप्त होने से पहले उपराष्ट्रपति को हटाने का अधिकार किसको है? तो संसद को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? सही जवाब रहेगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और ये लगातार दो बार जो है उपराष्ट्रपति रहे थे। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो मतों के बराबर रहने की स्थिति में उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग करते हैं। उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? तो ये राष्ट्रपति को देते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? संसद के दोनों सदन जो होते हैं ये भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। गाइज ये क्वेश्चंस बेसिकली आपकी एग्जाम में 110% बनने वाले हैं और आगे और आप बने रहेगा वीडियो में, क्योंकि आपके एग्जाम में जो जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं सेम यहीं से पूरे के पूरे रिपीट हो रहे हैं। बस पैशंस रखिएगा, आगे हम स्टार्ट से बढ़ रहे हैं शुरू से, क्योंकि आपको पता ही है स्टार्टिंग से अगर अपन कवर करेंगे तो कोई भी क्वेश्चन बन जाएगा आपका, आप अच्छे से अटेम्प्ट कर जाएंगे, है ना, इसीलिए स्टार्टिंग से हम आगे बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा दिलाई जाती है। उपराष्ट्रपति के चुनाव है तो कौन सा प्रणाली अपनाई जाती है? तो एकल संक्रमणी प्रणाली होती है, एकल संक्रमणी प्रणाली होती है जो उपराष्ट्रपति के चुनाव हेतु अपनाई जाती है। उपराष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से ये होता है। राज्यसभा की बैठकों का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति ही सभा इसके बैठक के अध्यक्ष होते हैं, इस तरह से बोल सकते हैं। देखिए इस तरह से क्वेश्चन आपका बनता है कि राज्यसभा की बैठकों का बैठकों को का अध्यक्ष या बैठकों को कौन लेता है, इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो याद रखिएगा राज्यसभा की बैठकों का जो सभापति होता है वो होता है उपराष्ट्रपति, जो कि भारत के होते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्यसभा का पदेन जो अध्यक्ष होता है ये उपराष्ट्रपति ही होते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति की तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति से भारत के राष्ट्र भारत के उपराष्ट्रपति की तुलना संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाला पहला व्यक्ति कौन है? सही जवाब रहेगा मोरारजी देसाई। ये प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाले पहले व्यक्ति हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम उम्र और सबसे अधिक उम्र में भारत के प्रधानमंत्री का पद क्रमशः किसने संभाला? तो सबसे कम उम्र में राजीव गांधी ने और सबसे अधिक उम्र में मोरारजी देसाई ने भारत के प्रधानमंत्री का पद संभाला था। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री पद पर सबसे कम समय के लिए कौन आसीन रहे? चौधरी चरण सिंह आपका करेक्ट आंसर रहेगा। दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसने कार्य किया? गुलजारी लाल नंदा ने दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था। किस प्रधानमंत्री की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई थी? सही जवाब रहेगा जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी। ये जो है भारत के प्रधानमंत्री रहे और इनकी जो मृत्यु हुई है ये कार्यकाल के दौरान ही हुई है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान किस दिन लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो 12 आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 सदस्य मनोनीत कर सकते हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कैसे हुआ था? तो संविधान सभा के द्वारा भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव हुआ था। भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? भारत का संवैधानिक अध्यक्ष होता है राष्ट्रपति। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसको है? तो यह राष्ट्रपति को ही होता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति दो बार राष्ट्रपति चुने गए, यानी कौन से राष्ट्रपति दो बार राष्ट्रपति चुने गए? तो इनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? संसदों और व विधानसभा के जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? तो ये विधायी अधिकार होता है राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी करना। कौन से संविधान के संशोधन अधिनियम ने 6 से 14 वर्ष के वर्ग के सब बच्चों के लिए शिक्षा के अधिकार को एक मूल अधिकार बना दिया? तो ये छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में अभी पूछा गया है कल या परसों में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से, संघीय शासन प्रणाली कनाडा से, आपातकालीन उपबंध जर्मनी से। ये आप याद रखते चलेगा, नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिए गए, संघीय प्रणाली कनाडा से ली गई, आपातकालीन उपबंध लिए गए जर्मनी से। क्वेश्चन में ही आपको आंसर मिल रहा है तो आप इनको याद रखते चलेगा। और गणतांत्रिक व्यवस्था फ्रांस से ली गई है, मूल कर्तव्य सोवियत संघ से लिए गए, संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है, से प्रभावित है यानी ली गई है। तो संसदात्मक लोकतांत्रिक प्रणाली कहाँ से प्रेरित है ये आपसे पूछा है, तो ये ब्रिटेन से ली गई है, ब्रिटेन से प्र, प, जो है प्रभावित या प्रेरित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे और किस पार्टी की सरकार थी? तो जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस टाइम पर ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली, और उस टाइम पर ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहा जाता है? भाग तीन को, भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारतीय संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा बोला जाता है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद पांच में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देखने को मिलता है। मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार किसको है? संसद को होता है मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार। किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया? तो केशवानंद भारती वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का जो अधिकार है ये दिया गया। कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का जो अधिकार है ये विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, छह से चौदह वर्ष की आयु तक शिक्षा का अधिकार कैसा अधिकार है? तो ये मूल अधिकार है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है। बी आर अंबेडकर ने किसे संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी है? तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को दी है। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रीट कहाँ दायर की जाती है? तो उच्च न्यायालय में रीट जो होती है उच्चतम न्यायालय में, उच्चतम न्यायालय में जारी दायर की जा सकती है रीट मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए। किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं, परमादेश, इसका अर्थ होता है हम आदेश देते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार किस राज्य में लागू नहीं है? तो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं है सूचना का अधिकार। सूचना यानी आरटीआई, आरटीआई होता है आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन। अगला क्वेश्चन है, किस कैदी को उच्च देखिए किसी कैदी को न्यायालय में न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रीट की आवश्यकता होती है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट की आवश्यकता होती है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए कौन सी रीट दायर की जा सकती है? तो हेवियस कॉर्पस रीट ये होती है। मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसके पास में होता है? संसद के पास में होता है। क्या नीति निर्देशक तत्वों को कार्यान्वित करने के लिए मूल्य अधिकारों का हनन हो सकता है? कुछ का हो सकता है। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में कहाँ सुनिश्चित किया गया है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में यह सुनिश्चित किया गया है कि समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाएगा या दिया जाता है। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को प्रोत्साहन देना कहाँ सन्निहित है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में ही यह सन्निहित है। संविधान का कौन सा अंग भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने का संकेत देता है? तो नीति निर्देशक तत्व आपका करेक्ट आंसर रहेगा। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के सर्वन से है? तो यह अनुच्छेद आपका याद रखिएगा। प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? तो गृह मंत्रालय के अधीन होता है प्रधानमंत्री का सचिवालय। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? क्लियर है, इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और संविधान की आत्मा किस अनुच्छेद को कहा जाता है, जल्दी से कमेंट में कमेंट करके आप बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में किसने प्रस्तुत किया था? पी के शनमुखम शेट्टी ने प्रस्तुत किया था। संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ था? ये हुआ था 1951, 1951 में। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो ये भारत का है, भारतीय संविधान। भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा कितने दिन में किया गया? दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन में किया गया। दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाले भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? इनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों की रक्षा कौन करता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय करता है। भारतीय गणराज्य का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होते हैं। भारत का संविधान भारत के लिए किस प्रकार की सरकार की व्यवस्था करता है? तो संघीय सर, संसदीय सरकार की व्यवस्था करता है। भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार क्या है? भारत की जनता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है? तो राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। भारतीय संविधान को कब अंगीकार किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अंगीकार किया गया। प्रारूप समिति संविधान का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? तो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है पंचायती राज प्रणाली। भारत में सर्वप्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस अधिनियम द्वारा दिया गया, किया गया था? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान में किस संशोधन को करके दिया गया? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में किया गया, जिसके तहत महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण दिया गया। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बीजी खरे आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। देश में केवल दो संघ राज्य क्षेत्र में विधानसभा है और यहाँ संघ राज्य क्षेत्र कौन कौन से है? तो दिल्ली और पांडिचेरी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। राज्यपाल करते हैं। मूल संविधान में राज्यों की चार अलग अलग श्रेणियों को समाप्त करने के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया? तो फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष किया गया था। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तो ये तीन अप्रैल को हुआ था उन्नीस सौ बावन में, याद रखिएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? अनुच्छेद बत्तीस को भारत की संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है। गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया? तो उन्नीस सौ सतासी में गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के निर्देश देता है? तो अनुच्छेद 40 देता है। भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सदस्य संख्या के आधार पर भारत की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन कौन सी है? तो यह है इंटक। किस अधिनियम के द्वारा भारत में वर्ग, जाति, धर्म आदि के आधार पर पृथक निर्वाचन क्षेत्र बनाने का प्रावधान किया गया? तो यह भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ मार्ले मिंटो सुधार के आधार पर किया गया। भारतीय संविधान के संघ और राज्यों के बीच शक्ति विभाजन की विधि किस देश के संघ की प्रेरणा पर आधारित है? तो ये कनाडा की जो संघ की प्रेरणा है इस पर आधारित है। समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद उनचालीस ए में देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन भी आपका as it is same to same repeat हुआ है। भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? तो 22 भागों में विभाजित है। ये क्वेश्चन भी आपका as it is same to same repeat आपका हुआ है, पूछा जा चुका है। उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। लोकसभा में विपक्षी दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए दल द्वारा न्यूनतम कितने प्रतिशत सीटें प्राप्त करना आवश्यक है? दस प्रतिशत आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में की गई। अगला क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो वैधानिक अधिकार ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी अनुमति से कोई भारतीय नागरिक विदेशी सरकार से कोई उपाधि या सम्मान प्राप्त कर सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति की अनुमति से कर सकता है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हो चुका है। ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? इनका नाम है दादा भाई नौरोजी। सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालत आयोजित की गई थी? तो ये गुजरात में आयोजित की गई थी। लोकसभा की सीटों की संख्या में किस वर्ष तक कोई परिवर्तन नहीं होगा? तो 2026 तक लोकसभा की सीटों में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। भारत की सर्वोच्च विधि क्या है? तो ये संविधान है। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? इनका नाम है सुकुमार सेन। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटा दी गई? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटाई गई। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? भाग तीन को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित और अनु, जनजाति, अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? पांचवी तथा छठी अनुसूची में है। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? तो परिसीमन आयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त उन्नीस और 26 जनवरी 1950 के मध्य भारत का राजनीतिक दर्जा क्या था? ब्रिटिश राष्ट्रकुल का एक अधिराज का दर्जा भारत को दिया गया था। राष्ट्रपति कितने समय अंतराल के पश्चात वित्त आयोग का गठन करता है? प्रत्येक पांच वर्ष के बाद में करते हैं। कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक के कितने वाचन होते हैं? तीन वाचन होते हैं। राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो 35 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति निर्वाचन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? तो यह सोवियत संघ के संविधान से लिया गया। उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता कौन होते हैं? तो संसद सदस्य जो होते हैं ये मतदाता होते हैं। किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभाओं में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता? तो ये राज्यपाल की अनुमति के बिना नहीं किया जा सकता है। राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल जो होता है ये राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार करता है। एक वर्ष से एक वर्ष में एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो दो बार बैठक होना आवश्यक है। सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो सात सदस्य होते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? तो इस संसद में निहित होती है। परिसीमन आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? मुख्य चुनाव आयुक्त जो होता है यह परिसीमन आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र का मतलब क्या होता है? राज्य का प्रमुख राज्य के लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। राज्य का प्रमुख राज्य के लोगों के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाना, सीधा चुना जाना गणतंत्र कहलाता है। गणतंत्र का मतलब है। संविधान के किस अनुच्छेद में देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य होता है? तो अनुच्छेद चौहत्तर के तहत होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा करने से पहले ही हो गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन की हुई थी। भारत के उच्चतम न्यायालय के किस मुख्य न्यायाधीश ने भारत के राष्ट्रपति के रूप में काम किया? इनका नाम है न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला, जो कि मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के भी चीफ जस्टिस रह चुके हैं, मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? इनका नाम है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। ये भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं। दूसरी नंबर की कौन है? आप बताइए जल्दी से कमेंट में कमेंट करके कि भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। निर्विरोध चुने जाने वाले भारत के एकमात्र राष्ट्रपति कौन है? इनका नाम है नीलम संजीव रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को लोकसभा में किस समुदाय के दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार होता है? एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत करने का अधिकार होता है लोकसभा में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परमादेश करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 143 आपका करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन भी आपका रिपीट सेम टू सेम हो चुका है। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश संसद के सत्र प्रारंभ होने के बाद सदन में कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? छह सप्ताह तक रखा जाना आवश्यक होता है। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता ये प्रदान करता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया। ये भी सेम टू सेम आपका रिपीट हो चुका है अभी जो एग्जाम चल रही है इसमें। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है जवाहरलाल नेहरू। ये थे भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के समय अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव प्रारूप समिति के समक्ष किसने रखा था? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? इनका नाम है Benegal Narasimha Rao, sir B N Rao भी इनको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किसे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया? तो सही जवाब रहेगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जो केंद्रीय सूची है उसमें कितने विषय सम्मिलित हैं? संतानवे विषय उसमें सम्मिलित हैं। भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? तो सही जवाब रहेगा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति ने किस मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था? तो भारतीय डाकघर अधिनियम जो मामला था इसमें भारत के राष्ट्रपति ने वीटो शक्ति का प्रयोग किया था। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर उसे कौन उसे क्षमादान दे सकता है? तो राष्ट्रपति उसे क्षमादान दे सकते हैं।
युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कौन कर सकते हैं? तो राष्ट्रपति कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है, धन विधेयक को नहीं लौटाता है। किस विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है? धन विधेयक को नहीं लौटाते हैं। कौन सा व्यक्ति कार्यवाहक राष्ट्रपति तथा उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा? एम हिदायतुल्ला आपका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को कौन सलाह देता है? संघीय मंत्रिपरिषद जो होती है भारत के राष्ट्रपति को सलाह देती है। लोकसभा व राज्यसभा में देखिए ये क्वेश्चन भी आपका थोड़ा सा पैटर्न चेंज था, पर ये क्वेश्चन आपका आ चुका है अभी एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा व राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं? तो चौदह सदस्य मनोनीत कर सकते हैं। वित्त बिल के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? तो राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक होती है। भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है भारत का राष्ट्रपति। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल खत्म होने से पहले हुई? डॉक्टर जाकिर हुसैन आप हुसैन आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे? बिहार से ये थे और इनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति ये थे। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, संसद के तीन सत्र कौन कौन से होते हैं? संसद के तीन सत्र कौन कौन से होते हैं? बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र, तीन सत्र बेसिकली होते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई? तो अनुच्छेद इक्यावन एक में ए में की गई। ये क्वेश्चन अनुच्छेद इक्यावन ए वाला जो क्वेश्चन है आपका सेम टू सेम आपका रिपीट हुआ है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं काफी ज्यादा क्वेश्चन आपके रिपीट हुए हैं। लोकसभा के सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? तो प्रोटेम स्पीकर जो होते हैं ये सदस्य ये सदस्यों को शपथ दिलाते हैं। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो अनुच्छेद पिचासी के तहत कर सकते हैं। राज्य के द्विवार्षिक चुनावों की घोषणा कौन करता है? निर्वाचन आयोग करता है। किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होगा? पूरे मंत्री परिषद को त्याग पत्र देना होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष देता है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अब अस्पष्टता समाप्त करने का प्रावधान किया गया? तो अनुच्छेद सत्रह में यह किया गया है। बाहर अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय तथा आत्मा कहा है। तो ये कहा है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। संविधान की किस अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है? तो दसवीं अनुसूची में देखने को मिलता है। भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो उपराष्ट्रपति को सौंपता है। भारत का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है। मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं।
और मूल में थी आठ। भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्दों को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया बयालीसवीं संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन था? Doctor B R Ambedkar. Bharat की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या है? तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 यह है भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार। भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो न्यायपालिका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति कर सकते हैं। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल संविधान का हिस्सा था। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भाषाई राज्य किसे बनाया गया था? आंध्र प्रदेश को बनाया गया। भारत संघ में कितने राज्य हैं? तो 28 आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह घोषणा की गई कि इंडिया अर्थात भारत क्या है? तो यह राज्यों का संघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? तो यह अनुच्छेद 335 में प्रावधान किया गया है। संविधान सभा के देखिए संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लोकसभा की सदस्य संख्या, देखिए लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? 25 वर्ष होनी चाहिए। किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया? उनसत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? इनका नाम है गणेश वासुदेव मावलंकर। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति करते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, भारत राज्य के विधान परिषद में के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? तो एक तिहाई जो सदस्य होते हैं राज्य के विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य विधानसभा के द्वारा चुने जाते हैं। चालू वित्तीय वर्ष के परिणामों को आधार मानकर अगले वर्ष का बजट तैयार करना क्या कहलाता है? तो इसको परफॉर्मेंस बजट या निष्पादन बजट बोला जाता है। भारत सरकार के बजट के आंकड़ों में कुल व्यय और कुल प्राप्तियों के बीच अंतर को क्या कहते हैं? तो इसको बजटीय घाटा बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संगठित किया गया है? ये इस तरह से क्वेश्चन है। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन संबंधित है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? तो अनुच्छेद सत्रह करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेद द्वारा प्रदान किया गया है, अनुच्छेद चौदह से अठारह। लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि को खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का एक बटा छः से कम प्राप्त होते हैं तो अपनी जमानत राशि वो खो देगा। अगला क्वेश्चन है, वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो भारत के राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है। भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकते हैं? तो राज्यपाल रह सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं होती है? तो लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है। संविधान का कौन सा अंश भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने का संकेत करता है? राज्य के नीति निदेशक तत्व। निम्नलिखित में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को स्थापित किया गया था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। क्लियर है गाइज, यहाँ पर हमने टॉप 200 क्वेश्चंस कवर किए हैं और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस ऐसे हमने बताए आपको जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे रिपीट हुए हैं। क्लियर है? तो ये इसका फर्स्ट पार्ट था जिसमें हमने 200 क्वेश्चंस कवर किए हैं। इसका जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें भी हम 200 क्वेश्चंस कवर करेंगे और उसमें हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको आर्टिकल कवर करवाएंगे, अनुच्छेद कवर करवाएंगे, कौन सा अनुच्छेद में क्या है इससे, इसके अलावा भाग कवर करवाएंगे, अनुसूचियां कवर करवाएंगे। इससे रिलेटेड जितने भी आपके लेटेस्ट क्वेश्चंस बन रहे हैं वो सारे हम सेकंड पार्ट में कवर आपको करवा देंगे। बट कुछ हद तक यहाँ पर भी हमने कवर किए हैं। क्लियर है? उसकी मदद से काफ़ी अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ तक बने रहे हैं तो आप बिल्कुल सीरियस है एग्जाम निकालने के लिए। गाइज बिल्कुल पूरा देखिएगा इस वीडियो को और आने वाले वीडियो के लिए भी। और साथ ही हम बता दें जिन लोगों को रिवीजन करना है उनको पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम को अगर ज्वाइन नहीं करके रखा है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से अच्छे से रिविजन करें आप, यहीं से आपको क्वेश्चन सीधे सीधे देखने को मिलेंगे। बाकी और भी टॉपिक आपकी एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, उन टॉपिक को अगर आप चाहें तो आप कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं कि नया जो वीडियो आना चाहिए आपके लिए किस टॉपिक पर आना चाहिए, ताकि आप अच्छे से और उसकी तैयारी में लग जाएं। क्लियर है? और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा। यहाँ पर जितनी भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको दी जाती है। एप्लीकेशन को भी डाउनलोड हमारा कर लीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ भी। चैनल पर पहली बार विजिट किया है गाइज, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।